हे दोस्तों, आज हम जिस कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं, देखिए वो एक Power sector से जुड़ी हुई कंपनी है और इसके तीन पावर प्लांट हैं जिनकी कैपेसिटी है 2220 की, यानी कि 2220 मेगावाट की। तो चलिए देख लेते हैं देखिए कंपनी के बारे में। और आपको पता ही है कि अभी जो है आगे Power sector कितना बढ़ने वाला है, क्योंकि हमारी गवर्नमेंट जो है, और हमारी ही गवर्नमेंट नहीं मतलब पूरा विश्व एक इलेक्ट्रिक पे ही सारा काम करने वाला है। सारी गाड़ियाँ, मोटर कार्स वगैरह सब जो है इलेक्ट्रिक में आने वाली हैं, तो पावर की डिमांड कितनी बढ़ने वाली है ये आपको पता ही है। तो चलिए पहले देख लेते हैं कंपनी के कुछ फंडामेंटल्स। लेकिन उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही वीडियो आपको हमेशा मिलती रहें। और कोई अगर आप शेयर डिस्कस करना चाहते हैं तो वो भी हमें कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। तो चलिए देखिए कंपनी का जो मार्केट कैप है 5277 करोड़ की ये कंपनी है। अभी करंट प्राइस चल रहा है सात रुपये सत्तर पैसे, हाई गया था ग्यारह रुपये बीस पैसे और लो रहा चार रुपये दस पैसे का। अगर पी देखें स्टॉक का तो पी है पंद्रह का, पंद्रह दशमलव तीन का, सस्ते पे मिल रही है। कंपनी की बुक वैल्यू है नौ रुपये इकसठ पैसे, तो बुक वैल्यू से भी नीचे है ये कंपनी अभी। आर ओ ई देखेंगे सात percent, sorry R O E one point six four percent और आर ओ सी ये है आपका seven point four one percent. Face value है दस। और देखिए जो कंपनी के कॉम्पिटिटर हैं कुछ बड़े बड़े नाम हैं इसमें, देखिए Adani transmission, Adani green, N T P C, तो ये ऐसे ऐसे कुछ जो हैं इसके बड़े कॉम्पिटिटर हैं। तो एक अच्छी कंपनी भी है वैसे, सेल्स भी बढ़ रही है इसकी, प्रॉफिट भी बढ़ रहा है, वो भी हम देखेंगे अभी आगे। तो देखिए कंपनी की सेल्स देख लेते हैं, लगातार बढ़ रही है, सात सौ सैंतीस थी ग्यारह में, जो अब बढ़कर हमारी हो गई है पचपन सौ तीस की, पचपन सौ तीस करोड़ की इस साल हो गई है। और इसका अगर प्रॉफिट हम देखें तो देखिए नीचे चलते हैं, ये देखिएगा यहाँ हम पहले जो है लॉस में थी कंपनी यहाँ तक 2020 तक, लेकिन उसके बाद बहुत अच्छी ग्रोथ दिखाई है कंपनी ने और दो सौ इक्यासी, एक सौ पाँच और तीन सौ पैंतालीस करोड़ के ये प्रॉफिट में आ गई है कंपनी नेट प्रॉफिट में। और अगर प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखें तो ये प्रॉफिट बिफोर टैक्स होता है छः सौ पिछहत्तर करोड़ का। तो बहुत ही अच्छा एक रिकवरी कंपनी अपने रिजल्ट में कर रही है। कंपनी की देखिए सेल्स ग्रोथ देखेंगे, पहले तो हमारे यहाँ देखिए पावर पे इतना काम होता नहीं था, तो, तो पिछले दस सालों में सिर्फ ग्यारह परसेंट की दी है और पाँच सालों में कुछ भी नहीं, पिछले तीन सालों में छः परसेंट से, लेकिन इस साल से देखिए अब फिफ्टी टू परसेंट, मतलब अब जो है कंपनी रनिंग में आ रही है। और कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ आप देखेंगे तो प्रॉफिट ग्रोथ में भी एक सौ सत्रह परसेंट की जंप है। साथ ही साथ स्टॉक का सी ए जी आर देखेंगे तो पिछले दस सालों में लॉस में ही है, पाँच सालों में एक परसेंट, तीन साल से अट्ठासी परसेंट से रिटर्न दिया है कंपनी ने और एक साल से उनतालीस परसेंट का रिटर्न कंपनी दे रही है, तो बहुत शानदार रिटर्न है।
कंपनी में एक चीज़ जो मुझे थोड़ा सा डाउट लगता है, जो कंपनी को जो एक कमज़ोर बनाता है, वो है ये देखिए कि रिजर्व जो है माइनस में है कंपनी के, और बोरोइंग है 5050 करोड़ की बोरोइंग। तो ये थोड़ी सी प्रॉब्लम वाली बात लगती है मुझे। बाकी अदरवाइज़ तो कंपनी मेरे को तो ठीक ही लगती है। लास्ट में देखेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न, देखिए थोड़ा सा वीक है ये भी। प्रमोटर होल्डिंग है सिर्फ 24%, लेकिन एक अच्छी बात है कि डीआईआई के पास भी 23% बनी हुई है और पब्लिक के पास है 50%। तो लास्ट में देख लेते हैं, देखिए कंपनी का नाम, और कंपनी का नाम है Jp power वेंचर लिमिटेड। तो ये जो है एक अच्छी कंपनी हो सकती है, बहुत अच्छा रिटर्न आपको दे सकती है आने वाले फ्यूचर में, क्योंकि सब कुछ ही इलेक्ट्रिक होने वाला है। लेकिन देखिए कोई मैं फाइनेंशियल एडवाइज़र आपका नहीं हूँ, इसलिए यदि आपने इन्वेस्ट करना है तो थोड़ा पैसा ही इन्वेस्ट कीजिएगा और एक बार अपने एडवाइज़र से सलाह ज़रूर ले लें। चलिए फिर, अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।